So good morning guys, आज हम बात करने वाले हैं best engineering college other than NIT and IITs। मतलब क्या है, इंडिया में बहुत सारे गवर्नमेंट आपके कॉलेज हैं, एनआईटी आपको आईआईटी मिल जाएगा, लेकिन आज हम जो बात करेंगे वो other than IITs and NITs के बारे में बात करेंगे कि कौन से कॉलेज अच्छे हैं जो कि एनआईटी और आईआईटी से अच्छे हैं। तो आपका नंबर वन में आता है आपका BITS Pilani, Birla institute of technology and science, जो कि पिलानी में है। इसकी लोकेशन आपकी पिलानी में है। आपकी जो इसकी फ़ीस है वो चार से पाँच लाख रुपए पर एनम लगती है। तो चार साल का बात करें तो फाइव फोर या ट्वेंटी फीस और हॉस्टल का दस, मतलब आपका थर्टी लाख कुछ आपकी टोटल फीस पड़ेगी आपकी बीटेक की। और इसका जो प्लेसमेंट है वो काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट है, जिसका अराउंड जो एवरेज है पंद्रह से बीस लाख का पड़ता है। इसके दो तीन कैंपस हैं, एक तो आपका पिलानी में हो गया, एक आपका गोवा में है, एक आपका हैदराबाद में है और एक आपका दुबई में है। दुबई वाले कैंपस के लिए आपको अलग से एग्जाम देकर उसके लिए अप्लाई करना पड़ता है। सेकंड नंबर पे आता है DTU, Delhi technological university. आपने सुशांत सिंह राजपूत का नाम सुना होगा, जो कि बहुत फेमस एक्टर थे, वो इसी कॉलेज से पढ़े थे, जो कि लोकेशन आपका दिल्ली में है। इसकी फीस एक से दो लाख पर एनम की है, क्योंकि बहुत ही सस्ता कॉलेज आपको पड़ सकता है। अगर हम दो लाख लेके चले तो चार साल की फीस आपकी कुछ आठ लाख पड़ेगी और हॉस्टल वॉस्टल सब मिला के आपकी दस से बारह लाख की फीस आपकी चार साल की पड़ेगी। यहाँ का प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा है, जो कि एवरेज आपको देता है दस से बारह लाख का आपको एवरेज यहाँ आपको मिलेगा। थर्ड नंबर पे बात करते हैं Jadavpur university. R O I के मामले में बेस्ट कॉलेज है। रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, मतलब आपने जितना पैसा कॉलेज में लगाया और वहाँ से जितना आपने निकाला था, बेस्ट ROI Jadavpur university का है। इसकी फीस तीस से चालीस हज़ार रुपये पर एनम की है और यहाँ का प्लेसमेंट रिपोर्ट काफ़ी अच्छा है, जो कि पाँच से सात लाख का ओवरऑल है। लेकिन अगर हम कंप्यूटर साइंस स्पेशली जाएं तो कंप्यूटर साइंस का आपका एवरेज यहाँ रहता है दस से बारह लाख का एवरेज आपका सी एस ई का रहता है। नेक्स्ट कॉलेज देखते हैं एम आई टी। काफ़ी फेमस कॉलेज, काफ़ी पुराना कॉलेज, काफ़ी एलुमनी नेटवर्क बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो कि मणिपाल कर्नाटका पे है। इसकी फीस थोड़ी ज़्यादा है, जो कि चार से पाँच लाख रुपए इसकी फीस पड़ती है, जो कि फाइव फोर जा बीस लाख रुपए उसका हो गया और हॉस्टल वॉस्टल का मिला के आपका टोटल थर्टी लाख का ये कॉलेज आपको पड़ता है। जो उसका प्लेसमेंट है ये कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है, जो कि एवरेज आपको सात से नौ दे देता है। और सीएससी की हम एवरेज बात करें क्योंकि ग्यारह से बारह लाख का आपका सीएससी का एवरेज रहता है। फिफ्थ नंबर पे आता है बी I T Mesra.
Birla institute of technology Mesra, जो कि झारखंड रांची में सिचुएटेड है। ये भी काफ़ी सस्ता कॉलेज है। इसकी जो फीस है वो एक से दो लाख पर एनम की पड़ती है, मतलब अप्रोक्सीमेटली आपका आठ से दस लाख चार साल में आपका जो फीस पड़ेगी। और यहाँ का प्लेसमेंट काफ़ी डिसेंट है, छः से सात लाख का आपका टोटल एवरेज। और कंप्यूटर साइंस की बात करें तो उसका एवरेज आपका आठ से नौ लाख का, नौ से आठ से नौ लाख रुपए का इसका आपका एवरेज रहता है कंप्यूटर साइंस का। नेक्स्ट में आते हैं PSG college of technology Coimbatore. ये तमिलनाडु, ये साउथ साइड का कॉलेज है, जो कि काफ़ी सस्ता कॉलेज है, जिसकी फीस और सिर्फ फोर्टी थाउजेंड पर एनम की है। यहाँ का जो इसका कॉलेज का जो टाई अप्स है इंडस्ट्री के साथ वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जो कि एवरेज पैकेज आपको पाँच से सात लाख का देता है। अगर हम सीएससी में बात करें तो आपको यहाँ पर आठ से नौ लाख का पैकेज मिल जाता है अगर आप सीएससी यहाँ पर ऑप्ट करते हैं तो। नेक्स्ट कॉलेज देखते हैं सेवन्थ नंबर पर, सेवन्थ नंबर पे जो कि है कोप पुणे। ये भी काफ़ी काफ़ी फेमस कॉलेज है, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे, जो कि महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। फीस इसकी सस्ती है, एक से दो लाख पड़ती है आपको। ओवरऑल जो फीस दस से बारह लाख का आपका बीटेक खत्म हो जाएगी। प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा है, छः से आठ लाख का टोटल एवरेज, और कंप्यूटर साइंस इसका दस से ग्यारह लाख का एवरेज का कंप्यूटर साइंस का है। नेक्स्ट में हम बात करते हैं national institute of industrial engineering, जो कि मुंबई में सिचुएटेड है। इसकी अप्रोक्सीमेटली जो फीस है जो कि तीन से चार लाख रुपए इसकी पर एनम की फीस है, जो कि आपको बारह से पंद्रह लाख रुपए में आपकी चार साल की बीटेक पड़ेगी। ये जो कि स्पेशली जो ये कॉलेज है ये फोकस्ड है इंडस्ट्री मैनेजमेंट को लेकर, जिसका एवरेज है पंद्रह से अठारह लाख रुपए, इसका एवरेज है पंद्रह से अठारह। नेक्स्ट आते हैं वी I T Vellore. ये भी काफ़ी फेमस कॉलेज है। ये भी इसमें क्या है, कैटेगरी वाइज होती है। अगर कैटेगरी वन और टू में आप पढ़ रहे हो तो काफ़ी सस्ती आपकी फीस पड़ेगी, और आपका जो इसका जो इंडस्ट्री के साथ टाइप्स भी काफ़ी मजबूत है, और जो उसका एवरेज पैकेज है वो छः से आठ लाख का है। अगर हम सीएससी की बात करें तो ये नौ से दस लाख के बीच लाई करता है इसका सीएससी का। लेकिन यहाँ पर एक ही कंडीशन है, यहाँ पर आपका भीड़ बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर आपका टोटल सिक्स थाउजेंड बच्चे एक साथ बीटेक फर्स्ट ईयर में रहते हैं। तो अगर आपको अच्छी प्लेसमेंट ग्रैप्स करना है तो आपको काफ़ी फाइट मारनी पड़ेगी। तो कंक्लूजन यही है कि अगर आपको इनमें से कोई भी कॉलेज मिल रहा है आप डेफिनेटली जाएं। अगर आपको नीचे की आई आई टीज़ मिल रही है तो गो प्रेफर मैं बोलूँगा बिट्स को करें। बी I T Mesra भी एक बेटर ऑप्शन है। तो आज की वीडियो ही ख़त्म करते हैं। कुछ भी आपको पूछना है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, thank you.